बोलिये बीर बजरंग वले की जए बोलिये सनी देव जी महराज की जए शिंग रासी वालों का 28, 29 और 31 मार्च का समय भोकाल मचने वाला है बराही खतरनाक समय ये होने वाला है बेहद ही खतरनाक समय जैसा आपने अभी तक देखा नहीं होगा गरहों का भाड़ी परिवर्तन होने जा रहा है क्या क्या परिवर्तन होगा क्या क्या परिनाम होंगे उन सभी विसे के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लेकिन मित्रों उस से पहले आप ये कर्फॉर्म कर लें ये जान लें कि आप सिंग रासी के हैं भी या नहीं क्योंकि पता चला कि आपने पूरी वीडियो देख ली और बाद में आपको पता चला कि आप तो सिंग रासी के थे ही नहीं आपके घर में कोई सिंग रासी का था ही नहीं तो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि आप सिंग रासी के हैं या नहीं आईए पहले वो जान लेते हैं मित्रों सिंग के सामने जो आपको अक्षर दिखाई देरा जैसे कि मौ, मी, मू, मे, मौ, टा, टी, टू, और टे इन में से अगर किसी भी अक्षर से आपका नाम सुरू होता है तो आपकी रासी सिंग हुई अथवा आपके घर में ही अगर किसी व्यक्ती का नाम इस अक्षर में से सुरू होता है तो उसकी जो रासी हुई वो सिंग हुई और रासी स्वामी जो हुए वो सूरी देवता हुए यानि कि आपके जो मालिक हैं वो सूरी देवता हैं आप ही के मालिक वो हैं अभी जो ये समय चल रहा है इतना खतरना करोना वाइरस का वो आपके जो मालिक हैं आप सिंग राजी वाले के जो श्वामी हैं भगवान सूरे वही इसको हर सकते हैं वही इसको मिटा सकते हैं आपका जो मित्रों जीवन रतन हुआ जो आपके लिए स्टोन है पत्थर है जिसको आप धारन करना चाहते होंगे वो मानिक के है मानिक के नाम का रतन आप धारन कर सकते हैं आपके लिए अच्छा रहेगा इसको धारन करके आप अपने जीवन के बहुत सारे प्रेसानियों को दूर कर सकते हैं इससे निजात पा सकते हैं लेकिन जो लोग सक्षम नहीं है उतना पैसा खर्च कर नहीं सकते जिस लाल कलर का कपरा पहने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आईए मित्रों चर्चा करते हैं शिंग रासी बालों के बारे में कि क्या क्या होने बाला है इस खतरनाक समय में 28, 39, 31 मार्च को क्योंकि भौकाल मचने बाला है गरहों का परिवर्तन होने जा रहा है और इस गरहों के पूरी स्रिष्टी ही काप रही है बदल रही है मित्रों क्या क्या क्रह का परिवर्तन हो रहा है इस समय में पहले आप वो जान ले चंद्रमा के गोचर इस सप्ता है आपके सप्तम, अस्टम, नवम और दसम भाव में सक्डिय अवस्था में होने जा रहे हैं और वहीं सुक् गोचर आपके दसम और गुरू का गोचर आपके सस्टम भाव में इस सप्ता में होने जा रहा है जो कि 28, 29, 30 और 31 को रहेगा मित्रों शप्तम भाव में चंडर के गोचर के दौरान आपको कुछ ऐसे पडिनाम मिलेंगे जिससे कि आपके बैवाहिक जीवन में कुछ सुभफल की प्राप्ती होने जा रही है बैवाहिक जीवन में कुछ बिसेस अच्छा होने जा रहा है आपको कुछ अच्छा पडिनाम का प्राप्ती होगा आपके जो गिले सिक्वे होंगे पहले वाले वो दूर हो जाएंगे इस समय में अस्टम भाव में चंदर के गोचर के दौरान जीवन में आ रही सारी रुकावटें जो हैं तो दूर हो जाएंगी लेकिन क्योंकि अस्टम भाव मृत्यू का घर होता है मौत का घर होता है तो आपको कुछ ऐसे पडिनामों का सामना भी करना पड़ेगा जो आपके चानलिये मौत के समान कष्टकारी होगा तकलीफ दायक होगा इस समय में आपको बुखार से सम्मंधित परेसानी आ सकती है तवियत खराब हो सकता है बुखार लग सकता है आपको जोर हो सकता है और सिर में पीरा आपको हो सकता है अगर आप गौर करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको अकसर समय में सर में दर्द सिर में पीरा और ज्वर यनी की बुखार आपको लगभग परेसान करता रहता होगा अगर आप गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा मित्रों कुछ ऐसे सामान है जिसके चोड़ी होने की संभावना है जिससे कि आपको बचना चाहिए आपके खिलाप आपके सत्रू जो है सो साजिस रच रहे है और 28, 29, 30 और 31 मार्च के दौरान कुछ ऐसा वो करने का प्रियास करेंगे जिससे कि आपका सारा बना बनाया काम बिगर जाएगा अथवा बिगरने की संभावना है आपके दुस्मन आपके पीछे लगे हुए है और ऐसे आपात काल में भी वो आपको चैन से बैठे देना नहीं रहने देना चाहते हैं मित्रों चंद्रदेव आपकी रासी से नवम भाव में गोचर करने वाले हैं आप अध्यात्मिक पुस्तकों में अपना ध्यान लगाएंगे अध्यात्मिकी तरफ आपका कुछ रुजहान होगा और आप उसको पढ़ेंगे घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा करके और उनके साथ बाचीत करके आपको बड़ा मजा आने वाला है आपके लिए ये अच्छा समय इन मामलों में रहेगा लेकिन गुरू का गोचर इस समय आपके सस्टम भाव में भी जाएगा जिसके चलते गंभीर कुछ बिमारियों से आपको राहत मिलने की भी संभावना दिखाई दे रही है लेकिन छोटी मोटी बिमारियां जो मैंने आपको बताई वो आपको लगी रह सकती है सुक्र का ग्रह गोचर आपके दसंभाव में होने से नौकडी में तरक्की मिलने की संभावना है अगर इन चार दिनों में समय ठीक रहा मिलाजूला करके अगर निकल गया समय ज़्यादा नुकशान नहीं हुआ तो नौकडी में तरकी भी आपको मिलेगी और अगर आप इस कोरोना से बच गए तो आगे चल करके आपको नई जॉब की तलास जो है वो भी आपके एक्छा के अनुशार अनुकूल रूप से आपको मिलेगी मित्रों बात किया जाए आपके बैपार की आपके बिजनेस की अगर आप कोई काम धंधा कर रहे हैं बिजनेस कर रहे हैं तो इस समय में आपको बैपार में उतनी बड़ी सफलता मिलने की संभावना नहीं दिखाई दे रही है आपका पैसा कुछ ज़्यादा खर्च हो सकता है लोग आपसे प्रियास करेंगे कि कुछ इसे पैसे ठग लें कुछ इसका खर्च करवा दें नुक्सान करवा दें तो वहाँ पर में आपको खुद ही थोड़ा सचेत रहना होगा क्योंकि बिजनेस में नुक्सान होने की संभावना है और इसे तो समय ही अभी नुक्सान वाला चल रहा है लेकिन सिंग रासी वालों का कुछ जादा ही नुक्सान होने जा रहा है बैपार आपका अच्छा नहीं चलने वाला है नौकरी में तो अभी सरकार नहीं रोक लगा दी है लेकिन अगर आप घर से भी कोई काम कर रहे होंगे तो आपका मन नहीं लग रहा होगा आपका द्यान बार बार भटक रहा होगा मन आपका बार बार भटक रहा होगा और इधर उधर भागने का प्रयास करता होगा और इसे आप धर्मात्मा हैं आप पुन्यात्मा हैं आप हमेशा दूसरों की भलाई चाहते हैं किसी का नुकसान करना नहीं चाहते है बहुत ज्यादा दयालू है ऐसे बिपरीज समय में भी चाहते होंगे कि दूसरों का मदद करें दोस्त दुस्मन का भेद नहीं रखते होंगे लेकिन आपके साथ ऐसा नहीं है आपके जो दुस्मन है वो अभी ऐसे बिपरीज समय में भी आपके पीछे पड़े हैं और आप को परिशान करने का प्रयास कर रहे हैं आपको वह नुक्सान पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं अगर उनको अभी भी मौका लग गया तो आपके परिवार को खंडित करने का प्रयास करेंगे परिवार में बिग्न डालने का प्रयास करेंगे और चाहेंगे कि कैसे भी करके इ मिला जुला करके ठीक ठाक रहने वाला है साकारात्मक बदलाओ आने की संभावना दिखाई दे रही है बिती बातों को आपको भूल करके अपने पार्टनर के साथ अपने प्रेम शंबंध का अपने लव पार्टनर के साथ अपने लाइफ पार्टनर के साथ शुरुआत करना चाहिए नई शुरुवात करना चाहिए और किसी बज़ा से आपका लव मेट आपका लाइफ पाटनर उदास रह सकता है तो उसकी उदासी का कारण आपको जानना चाहिए और प्रयास करना चाहिए कि वो उदास ना रहे उसके मूड को बदलने का आपको प्रयास करना चाहिए जीवन साथी करन आपको समाज में सम्मान प्रतिष्ठा मिलने की संभावना है और इस समय में आप लाल, सफेद और नीला इन तीन रंगों का प्रियोग कर सकते हैं आपके लिए ये तीन रंग जो है सो लखी कलर है भागेशाली रंग है 28, 29, 30 और 31 को ये चार रंग आप प्रि हट नहीं करें नहीं तो समय खराब चल रहा है हट का परिनाम अच्छा नहीं आपको मिलेगा आपको बुरे परिनामों का सामना करना पर जाएगा इसलिए हट ही ना बने महत्व कांग्छी रहें महत्व कांग्छी आप हैं हमेशा मन में कुछ न कुछ इक्षा लेकर के चलत नहीं है केवल हथी न बने जिद्दी न बने नहीं तो नुक्सान आपका होने वाला है क्यों कि समय आपके लिए उतना अच्छा नहीं है आपके लिए उपाई बस यही है कि जरूरत मंदों की तो ऐसे भी आप सहायता करते ही यहें मेरी दियालू है चार दिन बहुत खतरनाक रहने वाला है लेकिन इसके बाद का समय जो आने वाला है वो अच्छा रहे भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आपके जीवन में खुसी आई अच्छा समय रहे आपको पड़ेसानी जादा ना आई क्योंकि दुस्वन हमेशा आपके पीछे लगा करके मुझे जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और वीडियो को लाइक भी कर दें चलिए आप सभी का एक वाल फिर से बहुत बहुत धाने बाद थैंक्यू थैंक्यू सोमाच जहिंद बंदेवांत्रम